प्यारे बच्चों, आज संस्कृत विषय में अध्ययन करेंगे षष्ठः पाठ समुद्र तटः। तो सभी बच्चे ध्यान दें। एषः समुद्रतटः, यह समुद्र तट है। अत्र जना पर्यटनाय आगच्छन्ति, यहाँ लोग पर्यटन के लिए आते हैं। केचन तरंगे क्रीडन्ति, उनमें से कुछ लहरों से क्रीड़ा करते हैं या समुद्र की लहरों के साथ खेलते हैं। केचन चा नौकाभिः जलविहारं कुर्वन्ति, और कुछ नौकाओं द्वारा जल विहार करते हैं। जल विहार यानी समुद्र में नौकाओं के द्वारा उसमें घूमते हैं, समुद्र में नावों पर घूमते हैं। तेषु केचन कंदुकेन क्रीडन्ति, और उनमें से कुछ गेंद से खेलते हैं। बालिकाः बालका चा बालुकाभिः बालुकागृहं रचयन्ति, और बीच बीच में लड़कियां और लड़के रेत से घर बनाते हैं। मध्ये मध्ये तरंगाः बालुकागृहं प्रवाहयन्ति, और बीच बीच में लहर लहरें रेत का घर बहा ले जाती है। तो बच्चे रेत में रेत का घर बनाते हैं और वहाँ लहर आती है, समुद्र की लहर उस रेत को बहा कर ले जाती है। ऐसा क्रीड़ा प्रचलति एव, यह खेल चलता ही रहता है। समुद्र तटा न केवलम पर्यटनास्थानानि, समुद्र तट केवल पर्यटन स्थान नहीं है। अत्र मत्स्यजीविनः अपि स्वजीविकां चालयन्ति, यहाँ मछुआरे भी अपनी आजीविका चलाते हैं। जो मछुआरे हैं वो समुद्र से मछलियाँ पकड़ते हैं और अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। अस्माकं देशे बहवः समुद्रतटाः सन्ति, हमारे देश में बहुत से समुद्र तट हैं। सन्ति हैं बहुवचन में है। एतेषु मुंबई, गोवा, कोची, कन्याकुमारी, विशाखापत्तनम, पुरी तटः, और इनमें मुंबई, गोवा, कोची, कन्याकुमारी, विशाखापत्तनम तथा पुरी का तट बहुत प्रसिद्ध है। जो समुद्र के तट हैं, जो ये समुद्री तट हैं, मुंबई है, गोवा है, कोची है, कन्याकुमारी है, विशाखापत्तनम है, पुरी तट है, ये भारत में बहुत ही प्रसिद्ध हैं। गोवा तटा विदेशी पर्यटकेभ्यः समाधिकम रोचते, गोवा का तट विदेशी पर्यटकों को बहुत पसंद है। जो यहाँ विदेशी पर्यटक आते हैं उन्हें गोवा का जो तट है वह उन्हें सबसे अत्यधिक प्रिय है और यहाँ वो घूमने आते हैं। विशाखापत्तनम तटः वैदेशिक व्यापाराय प्रसिद्धः, विशाखापट्टनम का जो विदे जो तट है यहाँ विदेशी व्यापार के लिए यह प्रसिद्ध है। यहाँ से एक देश से दूसरे देश को व्यापार किया जाता है समुद्री मार्ग से। कोची तटा नारिकेल फलेभ्यः ज्ञायते, और कोची तट नारियल के लिए जाना जाता है, जो कोची तट है। मुंबई नगरस्य जुहू तटे सर्वे जनाः स्वैरं विहरन्ति। और मुंबई नगर का जो जुहू तट है, इन तटों के समुद्री तट इनके अलग अलग नाम हैं। तो मुंबई का जो समुद्री तट है उसका नाम जुहू है। और मुंबई नगर के जुहू तट पर सब लोग अपनी इच्छा अनुसार विहार करते हैं। विहार यानी घूमते हैं, घूमने आते हैं। चेन्नई नगरस्य मेरीना तटः देशस्य सागर तटेषु दीर्घतमः। और चेन्नई का जो मेरीना तट है वो देश के सभी तटों में सबसे लंबा तट है चेन्नई का, और उसका नाम है मेरीना। जो समुद्री तट है उसका नाम है मेरीना। भारतस्य त्रिसृषु दिशासु समुद्रतटाः सन्ति। और भारत की तीनों दिशाओं में समुद्र तट है, यानी जो भारत है, जो हमारा देश है, वह समुद्र तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। अस्मात् एव कारणात् भारत देशः प्रायद्वीपा इति कथ्यते। इसी कारण से भारत देश को प्रायद्वीप भी कहा जाता है, क्योंकि यह जब तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ है इसलिए इसको प्रायद्वीप कहा जाता है। पूर्व दिशायां बंगोपसागरः, दक्षिण दिशायां हिंद महासागरः, पश्चिम दिशायां च अरब सागरः अस्ति। पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी है, दक्षिण दिशा में हिंद महासागर है और पश्चिम दिशा में अरब सागर है। तो ये तीन सागर हैं, भारत को तीनों ओर से घेरे हुए हैं। एतेषां त्रयाणाम् अपि सागराणां संगमः कन्याकुमारी तटे भवति। और इन तीनों सागरों का संगम कन्याकुमारी के तट पर होता है। जो ये तीन समुद्र हैं इनका संगम जो है ये कन्याकुमारी के तट पर होता है। अत्र पूर्णिमायां चंद्रोदया सूर्यास्तं च युगपदेव द्रष्टुं शक्यते। यहाँ पूर्णिमा के अवसर पर चंद्रोदय और सूर्यास्त एक साथ ही देखा जा सकता है। कहाँ? कन्याकुमारी। तो प्यारे बच्चों, आज हमने अध्ययन किया समुद्र तटः, समुद्र के बारे में पढ़ा। जो भारत के जो समुद्र हैं, जो समुद्र के तट हैं, उनके क्या क्या नाम हैं और किस प्रकार से लोग वहाँ घूमने आते हैं। जो भारत के समुद्र तट हैं वो किस किस के लिए प्रसिद्ध हैं, इसके बारे में हमने अध्ययन किया। और सभी बच्चे इस पाठ को पढ़ने का अभ्यास अवश्य करेंगे।